उज्जेन में एक राजा था ये राजा शारेरिक सुखों में डूबा हुआ था वो वाकई अपनी मनमर्जी करते हुए जीरा था तो उसकी एक पत्नी थी जिसका नाम था पिंगला तब पिंगला बोली अगर दो दिल मिलकर एक हो गए हूँ तब ऐसा ही होता है तो अगली बार जब वो शिकार पर गया वो इस चीज को आजमाना चाहता था उज्जेन में एक राजा था उसका नाम था भरतिहरी ये वही हैं जिनोंने श्रिंगार शटकम लिखा और बाद में वैरागय शटकम भी लिखा श्रिंगार शटकम एक कविताओं की रचना है इसमें सिर्फ काम की लालसा और काम सा हित्य है वैरागय शटकम एक पूरी तरह से वैरागय और द्यांक की रचना है ये राजा शारेरिक सुखों में डूबा हुआ था वो वाकई अपनी मनमर्जी करते हुए जीरा था एक दिन वो शिकार पर गया और उसने एक हिरन को निशाना बनाया और मार गिराया जब हिरन मर गया तो माधा हिरन जो उसके साथ ही थी वहीं खड़ी रही अपनी जान जोखे में डाल कर भी वो वहीं खड़ी रही राजा ये देखकर हैरान था भाग कर अपनी जान बचाने के बजाए वो वहीं मरने के लिए तैयार खड़ी थी और तभी इसी बीच राजा के साथ शिकार कर रहे सैनिकों में से एक को सांप ने डस लिया और वो भी मर गया जब वो मरा उसकी पत्नी आई और जैसे ही उन्होंने सैनिक को आग के हवाली किया तो बड़ी मुश्किल से लोगों ने उस उरत को आग से दूर रखा क्योंकि वो आग में कूट जाना चाहती थी तो राजा ये देखकर राजा हैरान हो गया राजा अपने जीवन में खुद को ही सब कुछ समझता था उसके सुक उसकी पसंद वगरा वगरा जब उसने इस मादा हिरन को देखा और उस और उस औरत को आग में कूदने की कोशिश करते देखा तो वो एक तरह से कन्फ्यूजड हो गया तो उसकी एक पत्नी थी जिसका नाम था पेंगला तो वो अपनी पत्नी से बात करते हुए बोला पता है आज मैंने ये दो घटनाएं देखी इन्होंने मेरा मन पूरी तरह से कन्फ्यूजड करके रख दिया है तब पेंगला बोली अगर दो दिल मिलकर एक हो गए हो तब ऐसा ही होता है ये एक स्वभाविक चीज़ है इसमें आश्चारी की बात नहीं है हैरानी की कोई बात नहीं है अगर दो दिल उनके अनुभाव में वाकई मिलकर एक हो गए हो गए हो उसके पास पांच सो स्त्रियां थी, उसे ये बात समझ में नहीं आई, तो अगली बार जब वो शिकार पर गया, वो इसको आजमाना चाहता था, उसने क्या किया कि उसने अपने कपलों पर जानवरों का खून सान कर उन्हें महल में बिचवा दिया, और पिंगला को ये बताया कि राजा मर गए, उन्हें एक बाग ने मार डाला, तो जब पिंगला को ये खून से सने कपड़े मिले, उसने कपड़े नीचे रखे, कपड़ों को नमन किया, और फिर उन कपड़ों पर लेट गई, और उसने वहीं अपनी अंतिम सांस ले और मर गई, जब उसे इस बात का पता चला, तो वो इतना जाधा परेशान हो गया, कि वो बस ऐसे ही उसे परखना चाह रहा था, और उसने सच में अपनी जान दे दी, और तब उसने अपना राज्य छोड़ दिया, और एक रिशी बन गए, और तब उन्होंने वेराग्य शटकम की रचना की, ये कविताओं कि नतीजा महत्वपूर नहीं होता, बलकि उस पल में भावना का आवेश और प्रेम किसी भी नतीजे से जाधा महत्वपूर होता है, किसी काम का नतीजा क्या होगा, ये हिसाब लगाना पुरुष प्रकृति का सौभाव है, पुरुष प्रकृति हमेशा नतीजे के बारे म पर जब बात जीवन की हो, अगर आप में स्त्री प्रकृती नहीं है, तो आप जीवन का आनन्द नहीं ले सकेंगे. तो यही स्त्री प्रकृति का स्वभाव है कि उसमें खुद के परे जाने की एक शमता है जो अपने से परे जा सकता है सिर्फ वही अध्यात्मिक प्रक्रिया के लायक है वो जो अपने आपको बचाना चाहता है वो अध्यात्मिक प्रक्रिया के लायक नहीं है शमभवी, एक ऐसी चीज है, जो आप में स्त्री प्रकृति को प्रज्वलित कर सकती हैं, क्योंकि अपने आपको अलग रखे बेना ये नहीं हो सकता। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप करते हैं, ये एक ऐसी चीज है जिसे आप होने देते हैं। शांभवी का सबसे खुबसूरत पहलू यही है, आप वाकई ये कर नहीं सकते, सिर्फ तब जब आप इसे होने देंगे, ये एक बाण की तरह आएगी, अगर आप इसे सही से टेक्निकली करना चाहेंगे, तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि प्रैक्ट्रेस अपने आप में कुछ नहीं करती, जब आप इसे होने देते हैं, तब आपका सबसे भीतरी हिस्सा, जो की श्रिष्टी का आधार है, वो पूरी तरह प्रकट हो जाता है, झाल